Okay guys, so CA final SCMP, the final countdown has begun. सबसे पहला point, stop thinking how the paper will be. मेरे पास कम से कम 50 मैसेज आ गए आज सुबह से, सर डर लग रहा है, सर ग्रुप 1 का ऐसा हुआ है, ग्रुप 2 का कैसा होगा। अरे भाई जैसा आएगा पेपर, इजी एवरेज डिफिकल्ट जो आना है उसको आएगा, आने दो। मुझे लग रहा है इजी टू एवरेज के बीच में आएगा, बाकी इंस्टीट्यूट के हाथ में यार। Let it do what it does the best, set the papers of its own level. बाकी it is going to be same for everyone. And अगर थोड़ा चैलेंजिंग आता है एंड अगर आप उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाए तो शायद आप डिजर्व नहीं करते हो, और अगर आप डिजर्व करते हो तो इंस्टीट्यूट आपको पास कर देगा, जैसे वो पहले भी करते आए। जब इतने पेपर डिफिकल्ट आते हैं उसमें भी लोग क्लियर तो हुए ही है ना, हर अटेम्प्ट में दो पेपर तो डिफिकल्ट आते ही है, and still people manage to clear, right. So जो अनकंट्रोलेबल वेरिएंस है उसके ऊपर क्यों इतना सोच रहे हो, ठीक है ना, वो आपके हाथ में नहीं है, आपके हाथ में है पेपर लिख कर आना, which is going to be the same for all. So if, uh, somebody can, definitely you can also. So please लिख दो कहीं पे that yes I can and I will. So ये एक बहुत बड़ा एटीट्यूड चेंज है जो आप लोगों को SCMP में लाना है, एंड स्पेशली टुमारो के लिए, yes I can and I will. Second है, uh, केस स्टडी से रिलेटेड बात। uh, मुझे ऐसा लग रहा है कि कल का केस स्टडी शायद सिंपल आएगा, ऐसा ही, uh, जस्ट, uh, गेस। सो अगर वो सिंपल आता है तो आप उसको स्टार्टिंग में अटेम्प्ट कर सकते हो, otherwise attempt after your best questions. तो अगर आप लोग के अच्छे जो क्वेश्चंस आप लोग को आते हैं वो आप अटेम्प्ट कर लो, और उसके बाद में फिर बाद में आप केस स्टडी अटेम्प्ट कर सकते हो। सो I think at least दो क्वेश्चन तो बैठे बिठाए आएँगे, मॉड्यूल से, आरटीपी से, पास्ट पेपर से, बैठे बिठाए, मेरे को तो लगता है मॉड्यूल से ही आएँगे। सो वो अटेम्प्ट कर लो अच्छी तरह से, and then I think you can attempt the case study. So देख लेना केस स्टडी कैसा है, स्टार्टिंग के 15 मिनट्स में आइडिया आ जाएगा आपको। एंड ये जो 15 मिनट्स है उसमें एक पूरा क्रोनोलॉजी सेट कर लेना कि कब कौन सा पेपर, I mean कब कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। आ, सिर्फ एक चीज ध्यान में रखना कि सपोज क्वेश्चन 2 कर रहे हो तो 2 ए बी सी अंदर अंदर ऊपर चेंज हो सकता है, बट 2 पूरा अटेम्प्ट करना है, फिर ही 3 पे जा सकते हो, 4 पे जा सकते हो, so on and so forth. तो कौन सा अटेम्प्ट नहीं करने वाले क्वेश्चन एंड कौन सा अटेम्प्ट करने वाले हो जो एकदम अच्छी तरह से आता है वो स्टार्टिंग के 15 मिनट्स में क्लियर हो जाना चाहिए। एंड कब केस स्टडी अटेम्प्ट करने वाले हो थोड़ा लास्ट के लिए ही रखना, because 20 marks है, जितना लिखना है अपन उसमें लिख सकते हैं, तो उसको लास्ट के लिए रखना चाहिए मेरे हिसाब से। When you have the last, uh, I think 40 minutes या कुछ बाकी है अपने पास, uh, तब अपने को वो केस स्टडी पिकअप करना चाहिए एंड then फिर पूरा जान लगा देना चाहिए वो केस स्टडी में। This is the approach I would have taken. बाकी डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर। मालूम पड़ा केस स्टडी का क्वेश्चन एकदम सिंपल है और आप लोगों को जो पूरी तरह से आता है, देन माइट एज वेल आप पहले भी अटेम्प्ट कर लो उसको। सो कुछ चीजें तो अभी यहाँ पे मैं लिख दूँगा केस स्टडी अटेम्प्ट कर लास्ट में और इजी आई तो क्या, राइट? सो कुछ चीजें हैं जो मोमेंटरीली ही आपको पता चलेगी, उसको आपको ये 15 मिनट्स में यूटिलाइज करना है। Please don't pick up new questions now. अभी भी मेरे पास क्वेश्चंस आ रहे हैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के, कंट्रीब्यूशन वेरिएंस एंड क्या क्या पता नहीं। सो अभी क्यों कर रहे हो वो सब चीज को, नया नया कुछ भी मत करो, जितना किया है प्लीज उसी को रिवाइज कर लो। जैसे कल मैराथन हुआ था तो listen to the marathon again, तो सब चीज आप लोगों को पूरा थ्योरी रिकॉल हो जाएगा। अपन लोग ने लिख भी लिया था सब theory, so I think that will really be helpful to you. So वो कर लो, दैट इज ओके, बट कुछ भी नया अब मत करो, नया क्वेश्चन बोल लो यार, now it's not the time. Time था तब अपन ने जितना किया, now let's be confident, let's be positive, I can and I will. Stay positive now, we have done the best enough to score the best and I am sure we will. ठीक है, तो चलो अभी कल तक यही पॉजिटिव एटीट्यूड, अ, रखेंगे अपन लोग। लेट्स, uh, इंश्योर कि पेपर 100 मार्क्स अटेम्प्ट करने का ट्राई करें। थोड़ा सा वो माइंड में आप लोग का सब प्लानिंग हो जाना चाहिए। तो अभी टाइम है आप लोग के पास, थोड़ा सा वो सब प्लानिंग कर लो दैट यू नो कितने मार्क्स के लिए कितना क्वेश्चन आप लोगों को यूजुअली पता है आपको 1.8 मार्क्स आपको डालना है एक मार्क के लिए, एंड उस हिसाब से आप लोग का स्पीड होना चाहिए। पेपर इजी भी होगा तो लेंदी होगा, तो अगर वो लेंदी होता है तो स्पीड रखेंगे अपन। पेपर थोड़ा, अ, ऊपर, अब एवरेज अबव एवरेज कुछ भी आता है तो you will need time to think. So again when you need time to think तो लिखने में आप लोग का स्पीड अच्छा होना चाहिए। सो ऑल इन ऑल वो सब चीजें थोड़ी सी, अ, ध्यान में रखना, वो प्लानिंग के साथ जाना। और बाकी ये पाँच चीजें क्लियर है अपने को। Stop thinking how the paper will be, I can and I will. Attempt your best questions पहले by default, I am sure ये हर पेपर में आपको ये तो करना ही है। एंड केस स्टडी उसके बाद फिर भी मोमेंटरीली डिसाइड कर लेना कब क्या अटेम्प्ट करना है, वो 15 मिनट्स को उस हिसाब से यूटिलाइज करना है। अब जो हो गया है वो हो गया, अब, अब थोड़ा उतना रिस्क लेना पड़ेगा, डोंट ट्राई न्यू क्वेश्चंस, उतना रिस्क लेना पड़ेगा कि भाई इतने नसीब खराब नहीं है जो छोड़ के जाए वही आए। हाँ, कोई चैप्टर ही छोड़ के जाए तो then that's a different matter, and वो मैं पहले ही बोल चुका हूँ, you shouldn't have done that mistake, but ठीक है अभी वो सब सोचो मत। Stay positive now, we have done enough to score the best. Hasta la vista, मिलते हैं, आई मीन मिलते हैं क-, कब, कल तो नहीं, मतलब कल मैं शायद एक दो पाँच मिनट का फटाफट रिव्यू ले लूँगा, ज्यादा डिटेल रिव्यू नहीं लेंगे I mean, आप लोग के आगे वाले पेपर्स भी अफेक्ट होते हैं उससे। एंड बाकी डिटेल रिव्यू के लिए आई एम श्योर रिजल्ट के बाद मिलते हैं, बिकॉज, uh, एग्जाम के बाद तो आप लोग के पास टाइम होगा नहीं, बिजी हो जाओगे एंजॉय करने में। बस वही पॉजिटिव, वही स्माइल रखो and let's do our best. Thank you so much.